गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों।
प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 3.4 से क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहे हैं। देखिए क्या कहा है, identify all the quadrilaterals that have. आपको यहाँ पर दो इसके पार्ट दिए हैं, दोनों में कुछ दिया हुआ है कि आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये जो क्वाड्रिलेटरल है इन दोनों कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं क्या। देखिए फर्स्ट कंडीशन दिए four sides of equal length, यानी ऐसे क्वाड्रिलेटरल का नाम बताओ जिसकी चारों साइड्स जो है वो इक्वल लेंथ की हो। तो हम जानते हैं, देखिए चारों साइड्स इक्वल लेंथ वाले क्वाड्रिलेटरल कौन कौन से, एक होता है रोम्बस जिसकी चारों साइड्स इक्वल रहती है, और एक होता है स्क्वायर, इसकी भी चारों साइड्स इक्वल रहती है ना। तो इसने पूछा कि ऐसे क्वाड्रिलेटरल के नाम बताइए जिसकी चारों साइड्स इक्वल लेंथ की हो, तो रोम्बस और स्क्वायर ये दोनों इसके अंतर्गत आते हैं। फर्स्ट के जो आंसर हो जाएंगे वो हम क्या नोट कर देंगे, रोम्बस एंड स्क्वायर। तो बच्चों हमने यहाँ पर आंसर के रूप में क्या लिख दिया, rhombus and square have four sides of equal length. अब नेक्स्ट इसका सेकंड कहा पार्ट में उसने कि फोर राइट एंगल, तो ऐसे क्वाड्रिलेटरल के नाम बताइए जिसके चारों एंगल राइट एंगल हो। तो देखिए ऐसे कौन से दो, दो क्वाड्रिलेटरल हम जानते हैं जिनका एक है रेक्टेंगल और एक स्क्वायर है जिसमें चारों एंगल राइट एंगल रहते हैं, इसके भी चारों एंगल राइट एंगल है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा स्क्वायर एंड रेक्टेंगल, है ना। So therefore square and rectangle, है ना, square and rectangle have four right angle. ये हमारा आंसर हो गया बच्चों। तो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको समझ में आया होगा बच्चों। ओके, थैंक यू बच्चों। क्वेश्चन नंबर थर्ड ले रहे हैं एक्सरसाइज 3.4 का। Explain how a square is, यानी आपको एक स्क्वायर दिया तो पहले तो स्क्वायर के बारे में हम जान लेते हैं। स्क्वायर की चारों साइड्स इक्वल रहती है, ठीक है, चारों एंगल 90 डिग्री के होते हैं। डायगोनल्स जो रहते हैं एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं।
दूसरा, इसके जो डायगोनल्स रहते हैं वो आपस में इक्वल भी रहते हैं, अपोजिट एंगल भी इक्वल है, opposite sides equal and parallel है, यानी ये पैरेललोग्राम की सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। अब आते हैं इसने क्या पूछा, explain how a square is a quadrilateral. क्या यह क्वाड्रिलेटरल है? तो हम जानते हैं कि क्वाड्रिलेटरल जो होता है, जो जिसमें फोर साइड्स होती है और एक क्लोज फिगर होता है, उसे क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। तो square is a close figure and bounded by four line segment, so it is a quadrilateral also, है ना। तो ये हमारा आंसर होगा बच्चों। तो बच्चों इसका रीज़न हमने क्या दे दिया, square is a quadrilateral because it is a close, ये बंद है, and have four line segment, और फोर लाइन सेगमेंट से बना हुआ है। तो एक close figure bounded by four line segment is called a quadrilateral. तो स्क्वायर भी क्वाड्रिलेटरल हुआ। नेक्स्ट कहा है कि क्या स्क्वायर पैरेललोग्राम होता है? तो पैरेललोग्राम किसे कहते हैं बच्चों? तो पैरेललोग्राम में क्या होता है कि opposite pair parallel and equal होना चाहिए। तो स्क्वायर में भी opposite pair parallel and equal है, so it is a square is also a parallelogram. तो बच्चों इसका आंसर हमने क्या नोट कर लिया यहाँ पर, square is a parallelogram because it contains opposite pairs are equal and parallel, है ना। It contains opposite pair are, तो यानी इसके अपोजिट पेयर जो है, दोनों पेयर्स लिखा ना यहाँ पर, दोनों इक्वल और पैरेलल है, सो यह पैरेललोग्राम हो गया। इसी में नेक्स्ट पूछा है रोम्बस। तो देखिए रोम्बस में क्या होता है, फोर साइड्स जो है वो इक्वल होना चाहिए और अपोजिट पेयर क्या होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए। तो ये फोर साइड्स इक्वल है ना, अपोजिट पैरेलल एंड इक्वल है, ठीक है ना। तो यह रोम्बस जो है, स्क्वायर भी एक रोम्बस है क्योंकि इसकी four sides equal and opposite pairs are, are also equal and parallel. देखिए बच्चों हमने यहाँ नोट कर लिया, square is a rhombus because it has four equal sides, है ना। स्क्वायर में फोर साइड्स इक्वल होती है और रोम्बस में भी फोर साइड्स इक्वल होती है, and opposite pair are equal and parallel. Opposite pair जो है इक्वल और पैरेलल है। एक कंडीशन और हमने यहाँ डाल दी, its diagonal bisect each other at 90 degree, यानी 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं और स्क्वायर में भी बाइसेक्ट करते हैं और रोम्बस में भी बाइसेक्ट करते हैं। लास्ट वाला बचा है, क्या स्क्वायर एक रेक्टेंगल होता है? आपको रेक्टेंगल बताता है। तो रेक्टेंगल में क्या कंडीशन होती है बच्चों? तो रेक्टेंगल में अपोजिट जो साइड्स है ये इक्वल एंड पैरेलल हो जाती है, है ना। और चारों एंगल क्या होना चाहिए, 90 डिग्री के होना चाहिए। तो ये सारी कंडीशन जो है स्क्वायर में फुलफिल हो रही है, तो सारे स्क्वायर रेक्टेंगल होते हैं बच्चों। तो देखिए यहाँ पर हम नोट कर लेते हैं इस चीज़ को।
तो बच्चों लास्ट में रेक्टेंगल के लिए हमने क्या नोट कर लिया यहाँ पर, स्क्वायर इज ए रेक्टेंगल। तो स्क्वायर रेक्टेंगल है क्यों है? Because it contains opposite pair are equal and parallel, यानी इसके अपोजिट पेयर्स जो है दोनों साइड्स के, ये दोनों क्या है, इक्वल और पैरेलल हैं। एंड ईच एंगल और राइट एंगल, और इसके चारों एंगल राइट एंगल है, तो स्क्वायर भी क्या हुआ बच्चों, एक रेक्टेंगल हुआ। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट होता है बच्चों। ओके, थैंक यू बच्चों। एक्सरसाइज 3.4 से क्वेश्चन नंबर फोर्थ ले रहे हैं। देखिए, name the quadrilateral whose diagonals, यानी डायगोनल्स के बारे में बात कर रहा है और क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है, यानी जिसमें फोर साइड्स है और उसके जो डायगोनल है वो यदि फर्स्ट कंडीशन है बाइसेक्ट ईच अदर, यानी एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, तो इस प्रकार के क्वाड्रिलेटरल के क्या-क्या नाम हो सकते हैं या, या कौन-कौन से क्वाड्रिलेटरल में जो डायगोनल है बाइसेक्ट करते हैं। तो देखिए अगर हम लेते हैं यहाँ पर स्क्वायर मैंने अभी बनाया है, तो देखिए स्क्वायर में डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं बच्चों, तो स्क्वायर हो सकता है एक तो। सेकंड, अगर इसको स्क्वायर से आगे बढ़ते हैं तो रोम्बस देखिए, रोम्बस में फोर साइड्स इक्वल रहती है और डायगोनल भी क्या करते हैं उसके बाइसेक्ट करते हैं, तो वो रोम्बस भी हो सकता है। रोम्बस में भी डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं, स्क्वायर में भी डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं। इसके अलावा और आगे बढ़-, बढ़ते हैं तो स्क्वायर जैसा ही ये बनता है आपका रेक्टेंगल। रेक्टेंगल में दोनों डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं तो रेक्टेंगल भी हो सकता है इसका आंसर। थर्ड वाला पैरेललोग्राम, फोर्थ नंबर पर पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम में क्या अपोजिट साइड्स इक्वल रहती है और डायगोनल्स जो रहते हैं उसके वो बाइसेक्ट करते हैं। तो इसका जो आंसर जो होगा बच्चों वो क्या क्या हो जाएगा, एक तो हो जाएगा आपका स्क्वायर, फिर आपका हो जाएगा रोम्बस, फिर रोम्बस के बाद में रेक्टेंगल, एंड लास्ट में क्या कह सकते हैं पैरेललोग्राम, है ना। तो ये चार जो है, चारों में क्या होते हैं, डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो ये फर्स्ट के ये चार आंसर हुए, ठीक है बच्चों। सेकंड देखते हैं, सेकंड में क्या कहा है बच्चों आपको, if diagonal are perpendicular bisector of each other, तो डायगोनल परपेंडिकुलर बाइसेक्ट यानी 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हो जो एक दूसरे को ये, है ना। तो ये किसमें, स्क्वायर में करते हैं बच्चों और रोम्बस में करते हैं। तो ऐसे दो क्वाड्रिलेटरल होंगे जिसमें परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं डायगोनल एक दूसरे को, वो है स्क्वायर एंड रोम्बस। तो if diagonals are perpendicular bisector of each other then it is a square and rhombus. Square और रोम्बस में एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं बच्चों। फिर नेक्स्ट आते हैं आर इक्वल, यानी डायगोनल्स आर इक्वल पूछा है, है ना। तो डायगोनल किसमें इक्वल होते हैं? तो डायगोनल इक्वल होते हैं, देखिए एक तो स्क्वायर के दोनों डायगोनल इक्वल रहते हैं और रेक्टेंगल के भी दोनों डायगोनल इक्वल रहते हैं बच्चों। तो डायगोनल इक्वल किस किसमें हो जाएँगे? स्क्वायर एंड रोम्बस। तो लास्ट में जो आंसर है diagonals are equal, if diagonals are equal then it is a square, square हो सकता है और, है ना, स्क्वायर हो सकता है या रेक्टेंगल। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर कंप्लीट हुआ है यहाँ पर बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, थैंक यू प्यारा बच्चों। 3.5 से क्वेश्चन नंबर फिफ्थ ले रहे हैं। क्या कहा क्वेश्चन में? Explain why a rectangle is a convex quadrilateral. तो हमने देखिए इंट्रोडक्शन पार्ट में कॉन्वेक्स और कॉन्केव पढ़े थे। कॉन्वेक्स में जो क्या होना चाहिए, ये कोने जो है बाहर निकले होना चाहिए, राइज होना चाहिए, या फिर दूसरा इसके इंटीरियर एंगल क्या होना चाहिए, लेस देन 180 डिग्री होना चाहिए, 180 डिग्री से छोटे होना चाहिए। दूसरा हमने पढ़ा था कि इसके जो डायगोनल मिलाते हैं, इसमें दो डायगोनल होते हैं क्वाड्रिलेटरल में, दोनों अगर अंदर मिलते हैं आपस में, इस क्वाड्रिलेटरल से बाहर नहीं मिलते हैं तो ये कॉन्वेक्स होगा, और अगर ये क्वाड्रिलेटरल डायगोनल अगर बाहर मिलते हैं तो वो कॉन्केव हो जाएगा, यानी नॉन कॉन्वेक्स होगा। तो हमने यहाँ पर आंसर लिख देंगे, और rectangle is a convex quadrilateral because ये क-, ये रेक्टेंगल दिया है तो रेक्टेंगल कॉन्वेक्स है, क्यों है बच्चों? क्योंकि देखिए because its all angles are less than, less than 180 degree. चारों एंगल जो है ये 90 90 के है ना, तो 180 से छोटे हैं। And both of its diagonal lie, यानी इसके जो दोनों डायगोनल है वो कहाँ पर लाई करते हैं, in its, in its interior, यानी इसके अंदर काटेंगे ना, अगर डायगोनल को मिलाएँगे दोनों तो अंदर काटेंगे, इन इट्स इंटीरियर है ना, ये जो डायगोनल्स है दोनों, ये कहाँ पर काटेंगे? इसके इंटीरियर पार्ट्स में काटेंगे, है ना। अगर हम मिला देते हैं इनको डायगोनल्स को, तो ये देखिए कहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये एक डायगोनल इधर और दूसरा ये, दोनों डायगोनल इसके अंदर काट रहे हैं ना बच्चों, तो इंटरसेक्ट कहाँ कर रहे हैं, ये अंदर है। दोनों डायगोनल इंटरसेक्ट करें या नहीं करें पर अंदर आ रहे हैं दोनों, तो इसलिए ये क्या हो गया, कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल है। कौन, रेक्टेंगल एक कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल हुआ। ओके, थैंक यू प्यारे बच्चों। एक्सरसाइज 3.4 से क्वेश्चन नंबर 6 ले रहे हैं। देखिए क्या कहा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ABC is a right angle triangle and O is the mid point of the side opposite to the right angle. ABC, देखिए एबीसी जो डार्क कलर, ये कलर किया हुआ पार्ट है ना, तो एबीसी एक क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी ये राइट एंगल है, है ना। फिर आगे क्या, O is mid point of the side opposite to the right angle. यहाँ पर इस राइट एंगल के अपोजिट जो साइड है, इस एसी का ओ मिड पॉइंट है बच्चों। तो इसने पूछा है कि explain why O is equidistance from ABC. तो ओ ए बी और सी से इक्वल है ऐसा। तो देखिए फिगर ऐसा दिया हुआ आपको क्वेश्चन में, तो हम जानते हैं कि दो राइट एंगल आपस में अगर हम इंक्लूड कर दें, एक दूसरे से जोड़ दें, तो ये एक प्रकार का क्या हो जाएगा, रेक्टेंगल हो जाएगा। और रेक्टेंगल में जो डायगोनल है बच्चों, वो क्या करते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो बाइसेक्ट मतलब ये वाली लाइन तो इसके इक्वल होगा और ये वाली इक्वल। दूसरा, रेक्टेंगल के जो डायगोनल रहते हैं वो दोनों आपस में इक्वल रहते हैं, तो इक्वल रहते हैं यानी बी डी इक्वल हो गया ए सी, और इनके बाइसेक्ट यानी इनके आधे आधे, मान लो ये 4 सेंटीमीटर है और ये भी 4, तो ये कितना हो गया 2, तो इधर भी 2, ये 2, तो ये भी 2, यानी ओ की जो डिस्टेंस है ए से, बी से, सी से और डी से, चारों से इक्वल होगी। तो यहाँ पर हम ये दिखाएँगे कि ये दो ट्रायंगल मिलकर अगर रेक्टेंगल बना लेते हैं, बनाते हैं, तो वो जो है इसके डायगोनल का क्या है, जो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं वो पॉइंट हो गया, यानी मिड पॉइंट हो गया। तो ओ से बी की डिस्टेंस, डी की डिस्टेंस, ए की डिस्टेंस और सी की इक्वल होगा। और चूँकि रेक्टेंगल में डायगोनल इक्वल रहते हैं तो ओ की डिस्टेंस सभी से, चारों वर्टिसेस से इक्वल डिस्टेंस पर होगी बच्चों। यही हमारा आंसर होगा बच्चों।
तो देखिए बच्चों हमने क्या नोट कर लिया यहाँ पर, सिंस टू राइट ट्राइंगल, जैसे एक राइट ट्राइंगल तो आपको दिया हुआ, दूसरा हमने कंस्ट्रक्शन किया यहाँ पर, है ना। तो two right triangles make a rectangle, यानी ये दोनों राइट ट्राइंगल मिलकर एक रेक्टेंगल बनाते हैं। Whose where O is equidistance from A B C and D because O is mid point of two equal diagonals of a rectangle. Rectangle के जो डायगोनल्स है एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं और इक्वल भी रहते हैं, इसलिए वो इन चारों बिंदुओं से इक्वल डिस्टेंस पर है, तो इन तीन से तो इक्वल डिस्टेंस पर हुआ ही सही। तो जो क्वेश्चन पूछा था उसके अकॉर्डिंग ओ इसका, ओ का जो डिस्टेंस है ए बी सी से इक्वल है, आल्सो डी से भी इसका डिस्टेंस इक्वल होगा। तो hence O is the equidistance from A B C and also D. ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हुआ बच्चों। Okay, thank you.